नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है श्याम कुमार और स्वागत है आपका अपने चैनल sheetomatic में। आज की वीडियो में हम बात करेंगे टाइम स्टैम्प के ऊपर। टाइम स्टैम्प कैसे आप ऐड कर सकते हो अपने AppSheet के अंदर और वहाँ पे कौन से ऐसे फार्मूला है जो यूज़ करके आप टाइम स्टैम्प को ऑटोमेटिक कैप्चर कर सकते हो। तो इसके लिए हमें सबसे पहले इस शीट के अंदर एक कॉलम ऐड करना होगा, वो है टाइम स्टैम्प का। तो आप यहाँ पे लेफ्ट या राइट में एक इंसर्ट कर लेते हैं, जैसे कि यहाँ पे है, मैं लिखता हूँ टाइम स्टैम्प, तो एक मेरे पास एक कॉलम ऐड हो गया। और जैसे ही आप कॉलम ऐड करते हो, हम चलते हैं अब एडिटर मोड पे AppSheet के और यहाँ पे रीजनरेट स्कीमा पे क्लिक करते हैं। इसके बाद एक कॉलम जो हमने ऐड किया है वो यहाँ पे ऐड हो चुका होगा। उसके आगे हमें फॉर्मूला भी लगाना है। वाओ, तो time stamp, date and time, इसके आगे भी देखते हैं। ओ, इसने फार्मूला ऑटोमेटिक अप्लाई कर दिया NOW का। तो यही वो फार्मूला है NOW का जो आपको अप्लाई करना है डेट और टाइम अगर आपको चाहिए, करेंट डेट एंड टाइम चाहिए तो। अगर आपको सिर्फ डेट चाहिए तो यहाँ पे इसको आप रिप्लेस कर सकते हैं टुडे के साथ। जो हम टुडे एक्सेल और गूगल शीट उसमें लगाते हैं, सेम चीज़ें आप यहाँ पे लगा सकते हो टुडे का, नहीं तो फिर यहाँ पे NOW का रहने दें अगर आपको डेट और टाइम दोनों चाहिए। उसके बाद सेव कर दें इसको, ठीक है, ऑटोमेटिक तो ले ही लिया इसने। अगर आपका जो कॉलम का नाम है प्रॉपर है तो खुद ब खुद ये पिक कर लेता है क्या डेटा टाइप होगा और क्या फॉर्मूला इसमें अप्लाई होगा, ठीक है। तो ये चीज़ें यहाँ पे हो गई। इस तरीके से आप आसानी से डेट और टाइम कैप्चर कर सकते हो। तो यहाँ पे हम इस फॉर्म को कंप्लीट करते हैं। एक मिनट मैं सेव कर लूँ इसको और एक फिल करते हैं, सेव, और चलते हैं शीट में। यस, तो टाइम और डेट इसने दोनों कैप्चर कर लिया। तो इस तरीके से आप टाइम स्टैम्प यहाँ पे ला सकते हैं अपने शीट में ऑटोमेटिक कैप्चर करके, ठीक है। होप आप लोगों को पसंद आई होगी वीडियो। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं कुछ नया लेके, तब तक के लिए बाय बाय।